हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय कला एवं शिल्प सप्ताह 24 कक्षा प्रथम की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों गर्म हवा का गुब्बारा। तो बच्चों वीडियो बनाने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। नीचे दिए गए चरणों को ध्यानपूर्वक देखिए और गर्म हवा हवा के गुब्बारे का एक सुंदर सा चित्र बना करके उसमें रंग भरिए। ठीक है बच्चों, तो देखिए बच्चों आप सभी को इस तरह से गुब्बारा बनाना है, तो सभी ध्यान से देखिए इस तरह से। ठीक है, इसको इस तरह से और ये इस तरह से आप बनाएंगे। इसके बाद बच्चों इस तरह से यहाँ बना करके ये इसकी आंख और मुंह बना देंगे और फिर इस तरह से बीच में इसे इस भाग में बांट देंगे और इस तरह से आपका ये गुब्बारा बिल्कुल तैयार है। और इसमें अब आप रंग भर के इसे पूरा करेंगे। अगला है बच्चों एक सुंदर कलमदान बनाइए। कलमदान बच्चों जिसमें हम कलम रखते हैं, पेन रखते हैं, पेंसिल रखते हैं, वो आप सभी को यहाँ बनाना है। भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष पर की जाने वाली गतिविधि। तो जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है कि हर साल हम 15 अगस्त को हमारा स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो इसके अवसर पर आपको बोला गया है क्या गतिविधि कि नीचे दिए गए चित्र को बनाइए। देखिए बच्चों ये भगत सिंह जी का चित्र है, आप सभी को भगत सिंह जी का चित्र अपनी कॉपी में बनाना है। ठीक है, अगला है संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें। खुद को कमज़ोर समझना सबसे बड़ा पाप है। स्वामी विवेकानंद जी ने कहा था कि खुद को अगर आप कमज़ोर समझेंगे तो वो सबसे बड़ा पाप है। खाना पीना रंग बिरंगे फल व खाद्य पदार्थ जैसे मूली, अमरूद, टमाटर का सूप, मक्के की रोटी और सरसों का साग इत्यादि आप सभी को खाने में शामिल करना है। गतिविधि दिल्ली शहर में बढ़ते प्रदूषण की रोकथाम के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए एक पोस्टर का निर्माण करना है। जैसा कि बच्चों आप सभी को पता है कि दिल्ली शहर में प्रदूषण बहुत ही तेज़ी से बढ़ रहा है, तो इसको रोकने के लिए लोगों को आपको जागरूक करना है और जागरूक करने के लिए आप सभी को एक पोस्टर बनाना है। खेल बताओ मैं कौन। एक बच्चा बिना बोले अभिनय करेगा, दूसरा बच्चा ये बताएगा कि वह किसका अभिनय कर रहा है। ये खेल आप सभी को खेलना है। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें।
अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें, प्रतिदिन स्नान करें, खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएँ, अपना कार्य समय पे पूरा करें। अगला है बच्चों, पानी से पैदा होने वाली बीमारियाँ जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय मच्छर न पैदा होने दें। तो जैसा कि बच्चों, जहाँ पानी होगा वहाँ मच्छर पैदा होंगे और मच्छर पैदा होंगे तो उनके काट खाने से हमें डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसी बीमारियाँ हो सकती है। तो इसे रोकने के लिए हमें क्या करना है, मच्छर पैदा नहीं होने देना है। सप्ताह में एक बार कूलर को साफ़ करके सुखाएँ या उसमें एक बड़ा चम्मच टेमीफोस, डीजल या पेट्रोल का डालें। पानी की टंकियाँ व होदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें, इनमें बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें। चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज के डिफ्रॉस्टे, फेंगशुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। तो बच्चों, इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी बच्चों मेरे YouTube channel Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह आप सभी मेरे साथ मेरे चैनल पर बने रहिए और चैनल को सपोर्ट करते रहिए। Thank you students.